तो कैसे हो गेमर्स आप सभी का वैलकम है एक और अमीजिंग वीडियो में तो आजकल हर एक गेमर केवल एक ही गेम की बात कर रहा है जिसका नाम है पैल वर्ल्ड जिसमें आपको बड़ा सा मैप मिलता है पैल सोते हैं और आपको सर्वाइफ करना होता है बड़ ये गेम तो मो आपको बता दू कि इन में से कुछ गेम तो आप अभी खेल सकते हो बट एक दो गेम ऐसे हैं जो कि अभी रिलीस नहीं होए हैं मगर वो भी जल्दी रिलीस हो जाएंगे और हाँ अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आये तो वीडियो को लाइक कर देना और च इस गेम में भी वही करना होता है जो कि आपको पैल वर्ड में देखने को मिलता है हम बहुत सारे पैट को कलेक्ट करते टेम करते हैं और फिर अपने सफर पर निकल बढ़ते हैं जिसमें हमारा सामना बहुत साए मौश्टर और अपोनेंट से होगा मगर उनसे लड़ने में हमारी हेल्प करेंगे जिससे हम सर्वाइफ कर पाएं और इस गेम में आपको पीवी फाइट करनी होगी और काफी सारे टास्क भी मिलते हैं और अगर गेम के ग्राफिक्स की बात करें तो वो भी आपको बढ़िया देखने कले मिलते हैं और गेम का साइज आपको 1.4 GB के आस लिमीट को मेंटेन करेंगे आपको पूरे मैप से रिसोर्स कलेक्ट करके टूल, वैपनज और भी समान बनाने होंगे और मेरे अपने रहने क लिए एक शाइटर बनाना होगा और जो आपको पैल्स मिलते हैं वो आपकी ह أنا करें गे और बहुत सारे क्रीच्छ पैम में देखन चाहते हो तो आप इस गेम को खेल सकते हो और नमबर थ्री पर जो गेम आता है उसका नाम है यूटोपिया ओरिजिन गाइस ये एकदम नमबर फूर वाले गेम की तरह है पर थाई लेवल का मतलब इसमें आपको बड़ा सा उपन वर्ल मैप मिलता है जिसका नाम है यूटोपि आइटम्स कलेक्ट करते हैं न्यू न्यू पैल्स देखने को मिलते हैं उनको टेम करके अपना फ्रेंड बनाते हैं और फिर हमारा सामना खतनाग मौस्टर से भी होता है जिनसे फाइट करने में पैल्स हमारी हेल्प करेंगे इस गेम की सबसे कमाल की बात है इसका मैप जो की काफी जादा बड़ा देखने को मिलता है और गेम में बहुता एक Creatures देखने को मिलते हैं और गेम के Graphics तो आपको दिखी रहे होंगे जो की काफी जादा बड़ी हैं और अगर गेम के Size की बात करूँ तो वो आपको 1.7 GB के आसपास देखने कले मिलता है तो अगर आपके पास एक अच्छा device है तो आप इस गेम को इसली खेल सकते हो और नमबर 2 पर जो गेम आता है उसका नाम है Path of Rune गाइस ये गेम में आपको काफी कमाल के Survival and Crafting element देखने को मिलते हैं और एक बड़ा सा Open World Map भी मिलता है और हमें मैप से ज़रूरी सामान कलेक करके टूस बनाने होंगे वैपन्स बनाने होंगे और रहने के लिए शैटर बनाने होंगे और ये नई गेम में आप एकल्स भी बना सकते हो जैसे कार हेलिकॉप्टर जो चाहे वो बना सकते हो और बहुत सारे creature से fight भी कर सकते हो मतलब इस game में आप survive के साथ साथ जबरदस्त RPG के मज़े भी ले सकते हो मगर ये game अभी development में है जो कि जल्दी ही release हो सकता है और number one पर जो game आता है उसका नाम है Palward Mobile हाँ guys सुनने में आया है कि Caleb और Palward के maker pocket pair एक साथ मिलकर एक गेम पर काम कर रहे है जो कि और कोई game नहीं Palward का mobile version है जो बिल्कुल आपको Palward जैसा ही देखने के लिए मिलेगा मगर ऐसा हो सकता है कि गेम तो वही आए पर limited चीजों के साथ अभी तो Palward Mobile से related कुछ जादा news नहीं आई है मगर ये गेम भी जल्दी release हो सकता है तो आज की वीडियो में मैंने आपको top 5 Palward जैसे गेम बताए हैं जिन में से कुछ तो आप अभी अपने mobile में खेल सकते हो मगर कुछ के लिए आपको wait करना होगा तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को like कर देना और चैनल को भी subscribe कर लेना तो चलिए मिलता हूँ next वीडियो के संग तब तक ले बाई बाई